दोस्तों, आप सभी को हमारे YouTube channel तिलक भक्ति दर्शन में स्वागत है। दोस्तों, अगर आप हमारे YouTube channel पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आपको यह वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलिएगा। दोस्तों, आज हम रामायण से जुड़ी एक महत्वपूर्ण बातें आपको बताने जा रहे हैं। जब भगवान श्री राम के भक्त श्री हनुमान जी अशोक वाटिका में पहुंचते हैं तो वह अपना अति लघु रूप धारण करके वे अशोक वाटिका के एक वृक्ष पर अंधेरी रात को बैठ जाते हैं और माता सीता से मिलने के लिए तब तक इंतजार करते हैं जब तक कि सभी राक्षसियाँ वहाँ से वापस नहीं जाती। तब सभी राक्षसियाँ रात्रि में चली जाती हैं। तब श्री हनुमान जी अशोक वाटिका के वृक्ष पर बैठकर श्री राम कहानी का एक भजन गाते हैं, जिससे माता सीता घबरा जाती हैं। वह अशोक वाटिका के चारों तरफ देखने लगती हैं और वह कि इतनी रात को प्रभु श्री राम के भजन आखिर कौन सुना रहा है, कहीं कोई राक्षस या रावण नहीं है जो कोई ऐसा रूप धारण करके हमें भयभीत करने के लिए ऐसा भजन सुना रहा है। जिस तब माता सीता को इस तरह घबराते हुए देखते हुए श्री हनुमान जी अति सूक्ष्म रूप धारण करते हुए अशोक वाटिका के पेड़ से उतरते हैं और माता सीता को दर्शन देते हैं, जिससे माता सीता और घबरा जाती है और वह कहने लगती हैं कि तुम जो भी हो, तुम सभी राक्षस हमें क्यों सता रहे हो और क्यों डरा रहे हो। जिससे हनुमान जी कहते हैं कि माता, आप हम पर संशय नहीं कीजिए, मैं श्री राम का अनन्य भक्त हूँ और आपको यह संदेश लेकर आया हूँ। तब हनुमान जी माता सीता को अंगूठी दिखाते हैं और उसके बारे में बताते हैं। तब माता सीता को हनुमान जी पर विश्वास होता है कि वह प्रभु श्री राम का ही अनन्य भक्त है और प्रभु श्री राम ने उन्हें भेजा है।